दोस्तों फिर से एक बार स्वागत है मेरी YouTube channel पर। दोस्तों आज के इस video के अंदर हम NICU के equipment के बारे में जानने की कोशिश करेंगे।
दोस्तों NICU का फुल नेम है neontal intensive care unit. जन्मजात बच्चा बीमार होता है तो उनका ट्रीटमेंट NICU में किया जाता है। जैसे कि बच्चा प्री मैच्योर पैदा होता है, जन्मजात बच्चे का वेट नॉर्मल वेट से कम होता है, श्वास लेने में तकलीफ होती है, जॉन्डिस, ऐसे जो जन्मजात बच्चे बीमार होते हैं उनका ट्रीटमेंट NICU में किया जाता है। तो दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है NICU में बच्चे को ट्रीटमेंट देने के लिए कौन से इक्विपमेंट का यूज किया जाता है। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरी चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा के ऑल पर क्लिक कर दे ताकि मेरे हर एक ऐसे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सबसे पहला इक्विपमेंट है radiant warmer. पूरा NICU हमें radiant warmer से ही भरा हुआ दिखाई देता है। तो जानते हैं radiant warmer का यूज क्या होता है। बेबी के टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए ये मशीन का यूज किया जाता है और टेम्परेचर मेंटेन रहने से बेबी का मेटाबॉलिक रेट भी मेंटेन रहता है। मेटाबॉलिक का मतलब है फूड का एनर्जी में कन्वर्जेशन। radiant warmer में बेबी के नॉर्मल टेम्परेचर के हिसाब से टेम्परेचर को सेट किया जाता है और टेम्परेचर प्रोब को बेबी के स्किन पर लगाया जाता है। अब अगर हमने जितना टेम्परेचर सेट किया है उससे बेबी का टेम्परेचर कम हो जाता है तो वार्मर में ऊपर की साइड हीटर होता है, वो ऑटोमेटिक ऑन हो जाता है और हीटर ऑन होने से बेबी का जो हमने टेम्परेचर सेट किया है उतना टेम्परेचर मेंटेन रखता है। और अगर बेबी का टेम्परेचर सेट किया हुआ टेम्परेचर से ज़्यादा हो जाता है तो हीटर ऑटोमेटिक बंद हो जाता है। इस तरह से radiant warmer बेबी का नॉर्मल टेम्परेचर मेंटेन रखता है और टेम्परेचर मेंटेन रहने से बेबी का मेटाबॉलिक रेट भी मेंटेन रहता है। दूसरा इक्विपमेंट है phototherapy. Video की शुरुआत में मैंने बताया कि जॉन्डिस वाले बच्चे का ट्रीटमेंट NICU में किया जाता है, यानी कि जिस बच्चे में बिलीरुबिन की मात्रा ज़्यादा होती है उनको phototherapy से ट्रीटमेंट दिया जाता है। दोस्तों phototherapy का यूज कैसे करते हैं, तो इसमें ब्लू लाइट होती है जिसकी रेंज 420 से 500 नैनोमीटर तक की होती है। ये वाली लाइट को जॉन्डिस वाले बच्चे पर डॉक्टर जितना टाइम डिसाइड करता है उतने टाइम के लिए कंटिन्यूअसली रखी जाती है। लाइट और बच्चे का डिस्टेंस अराउंड 45 सेंटीमीटर का रखा जाता है। और दोस्तों ये लाइट जब भी बच्चे पर यूज करते हैं तो उसके जो गुप्तांग है और उसके आँख को हम कम्प्लीटली कवर कर देते हैं, क्योंकि अगर कवर नहीं करते तो उसके आँख और उनके गुप्तांग डैमेज हो सकते हैं। अब दोस्तों ये लाइट कंटिन्यूअसली बच्चे पर पड़ती रहती है और उसकी वजह से उसके स्किन के अंदर जितना भी बिलीरुबिन है वो सब टूटकर उनकी पेशाब की जगह से वो निकल जाता है। तो इस तरह से बेबी के ऊपर और नीचे दोनों साइड एलईडी phototherapy रखी जाती है। जि, जिसका जितना भी यूज होता है, अगर किसी को कम होता है तो ऊपर की साइड से ही दी जाती है, अगर ज़्यादा होता है तो नीचे के साइड भी होती है और ऊपर के साइड भी, भी phototherapy को रखा जाता है। तो इस तरह से phototherapy का यूज करके बिलीरुबिन की मात्रा कम की जाती है और जॉन्डिस वाले बच्चे को phototherapy की मदद से ट्रीटमेंट दी जाती है। तीसरा इक्विपमेंट है pulse oximeter. Pulse oximeter को तो आप सब जानते हो, बट NICU में जो pulse oximeter यूज होता है वो वेरी हाई क्वालिटी का होता है, क्योंकि NICU में जो बच्चे का ट्रीटमेंट किया जाता है वो एकदम न्यू बॉर्न बेबी होता है, उसके अंदर एक्यूरेसी बहुत ज़रूरी होती है। दोस्तों, pulse oximeter की मदद से बच्चे का पल्स रेट और बच्चे के ब्लड के अंदर कितना ऑक्सीजन का लेवल है वो हम जान सकते हैं। NICU में जो pulse oximeter यूज होता है उसके साथ जो प्रोब होता है वो फिक्स रैप वाला होता है, रिंग जैसा होता है, ताकि बच्चे के पैर में हम आसानी से लगा सकते हैं और कंप्लीट लगाने से हमको जो रीडिंग मिलता है वो वेरी एक्यूरेट मिलता है। चौथा इक्विपमेंट है मल्टीपैरा मॉनिटर, यानी कि vital sign monitor. Multipara monitor में SPO2 और पल्स रेट तो होता है, लेकिन इसके साथ ECG, NIBP, respiration और टेम्परेचर भी होता है। तो जब भी ECG, NIBP, respiration और टेम्परेचर इसमें से कोई भी पैरामीटर को कंटिन्यूअसली डॉक्टर को ज़रूरत होती है तो मल्टीपैरा मॉनिटर का भी यूज किया जाता है। पांचवा इक्विपमेंट है सिरिंज पंप। अगर कोई पेशेंट को ड्रग कंटिन्यूअसली देना होता है और वो भी एक्यूरेट मात्रा में, तो वो सिर्फ सिरिंज पंप से ही पॉसिबल है। फॉर एग्जांपल, कोई ड्रग है और वो पेशेंट को वन आवर में टू एम एल देना है, वो भी कंटिन्यूअसली ट्वेंटी फोर आवर्स तक देना है, तो उसके लिए सिरिंज पंप का यूज किया जाता है। छठा इक्विपमेंट है infusion pump. Infusion pump syringe pump की तरह ही काम करता है। जब कोई ड्रग एक्यूरेट मात्रा में लंबे समय तक पेशेंट को देना होता है तो इन्फ्यूजन पंप का यूज किया जाता है। इन्फ्यूजन पंप में डायरेक्ट आईवी लाइन लगती है और इन्फ्यूजन पंप का यूज जब ज़्यादा ड्रग देना होता है तब किया जाता है, जैसा कि वन आवर्स में ten M L, twenty M L, thirty M L, इस तरह से अगर कंटिन्यूसली वन आवर्स में ड्रग देना होता है तो उस कंडीशन में इन्फ्यूजन पंप का यूज किया जाता है। दोस्तों, आपको एक क्वेश्चन होता होगा कि सिरिंज पंप से भी हम एक्यूरेट ड्रग दे सकते हैं, तो फिर इन्फ्यूजन पंप यूज़ करने का मतलब क्या है? तो जब आप 20 एम एल वन आवर में देना होता है तो सिरिंज पंप में ज़्यादा से ज़्यादा हम 50 एम एल की सिरिंज लगा सकते हैं, तो आपको बार-बार सिरिंज को चेंज करनी पड़ती है। तो इसलिए ड्रग की मात्रा ज़्यादा होती है तो इन्फ्यूजन पंप का यूज किया जाता है। अगर ड्रग की मात्रा बहुत कम होती है, माइक्रो लेवल में होती है, तो सिरिंज पंप का यूज किया जाता है। सातवां इक्विपमेंट है वेंटिलेटर। जब बच्चे की रेस्पिरेशन सिस्टम काम नहीं करती है तब वेंटिलेटर का यूज करके ब्रीदिंग करवाया जाता है। जब बच्चे का दिमाग, हार्ट और बाकी के ऑर्गन सब अच्छी तरह से काम करता है लेकिन उसकी रेस्पिरेटरी सिस्टम काम नहीं करती, तब वेंटिलेटर का यूज करके उसको ब्रीदिंग करवाया जाता है। आठवां इक्विपमेंट है portable ventilator. Portable ventilator same ventilator की तरह काम करता है, बट अगर वेंटिलेटर वाले बच्चे को अगर एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र करते हैं तो पोर्टेबल वेंटिलेटर की मदद से उसको ट्रांसफ़र किया जाता है। नौवां इक्विपमेंट है bubble CPAP. Bubble CPAP का यूज जब बच्चे की रेस्पिरेटरी सिस्टम काम करती है लेकिन अच्छी तरह से काम नहीं करती है, यानी कि पॉजिटिव प्रेशर की सपोर्ट की ज़रूरत होती है, तब CPAP machine का यूज किया जाता है। CPAP का मतलब है continuously positive airway pressure. CPAP machine से बच्चे के एयरवे में पॉजिटिव प्रेशर बना रहता है, जिसकी मदद से बच्चा आसानी से ब्रीदिंग कर सकता है। दसवां इक्विपमेंट है सक्शन मशीन। सक्शन मशीन का यूज बच्चे के मुंह और श्वास नली में से एक्स्ट्रा फ्लूइड को रिमूव करने के लिए किया जाता है, तो सक्शन मशीन भी NICU में होता है। ग्यारहवा इक्विपमेंट है जॉन्डिस मीटर। NICU में जॉन्डिस मीटर का यूज बेबी का जॉन्डिस लेवल चेक करने के लिए किया जाता है। जॉन्डिस मीटर से डायरेक्ट बेबी को स्कैन करके बिलीरुबिन की मात्रा चेक कर सकते हैं। इस मशीन नॉन इन्वेसिव मशीन है, इसलिए इसमें कोई भी ब्लड की जरूरत नहीं होती है। डायरेक्ट मशीन से बेबी को स्कैन करके जॉन्डिस का लेवल कितना है वो हम पता लगा सकते हैं। बारहवां इक्विपमेंट है वेन फाइंडर। वेन फाइंडर की मदद से हम बेबी की आसानी से वेन को फाइंड कर सकते हैं ताकि बेबी को मल्टीपल पंचर करना ना पड़े। तो वेन फाइंडर का यूज बेबी की वेन को फाइंड करने के लिए यूज होता है। तेरहवा है ऑक्सीजन हुड। जो बच्चा ब्रीदिंग तो कर सकता है लेकिन उसका ऑक्सीजन लेवल कम होता है, तो ऑक्सीजन हुड में ऑक्सीजन को कनेक्ट करके बच्चे को ऑक्सीजन दिया जाता है। चौदहवा है लेरिंजोस्कोप। लेरिंजोस्कोप का यूज बच्चे को जब वेंटिलेटर लगाते हैं तब उसको इंट्यूबेशन किया जाता है और इंट्यूबेशन करने के लिए उसका एयरवे कंप्लीटली देखने के लिए लेरिंजोस्कोप का यूज किया जाता है। लेरिंजोस्कोप के अंदर आगे ब्लेड होती है, उसमें लाइट होती है, उसको मुंह के अंदर रखने से तो एयरवे होता है वहां तक लाइट जाती है और उसकी मदद से डॉक्टर आसानी से इंट्यूबेशन कर सकते हैं। पंद्रहवा है अम्बू बैग। ये मशीन को हम मैन्युअली वेंटिलेटर भी कहते हैं। जब बच्चे को टेम्पररी वेंटिलेट करना होता है तब अम्बू बैग का यूज किया जाता है और अगर बेबी को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करते हैं तो टेम्पररी उसको वेंटिलेट करने के लिए भी अम्बू बैग का यूज किया जाता है।
सोल नंबर में है medical air, oxygen, air, vacuum, वो सब की NICU में सेंट्रल लाइन होती है। उसकी मदद से अगर हम बेबी को ऑक्सीजन देना चाहते हैं तो ऑक्सीजन पॉट का यूज करते हैं। मेडिकल एयर की अगर वेंटिलेटर में ज़रूरत होती है तो मेडिकल एयर का पॉट यूज किया जाता है। अगर सक्शन की ज़रूरत होती है वो तो सेंट्रल लाइन में भी वैक्यूम का पॉइंट होता है, सक्शन का पॉइंट होता है, तो उसकी मदद से भी हम सक्शन का यूज कर सकते हैं। तो ये चीज़ भी NICU में रहती है। दोस्तों इसके अलावा भी स्टेथोस्कोप है, Glucometer है, वेट स्केल है, नीडल कटर है, रूम वार्मर है, ये सब NICU में होता है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने NICU के equipment को समझाने की कोशिश की है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। दोस्तों अगर आपको इनमें से कोई भी equipment अगर परचेस करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ जाके आप परचेस कर सकते हो।
और दोस्तों video अच्छा लगा है तो प्लीज़ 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 video को लाइक करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि वो भी जान सके कि NICU में कितने equipment का यूज होता है और उसका यूज कैसे करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करो और बेल आइकन दबा के ऑल पर क्लिक कर दो ताकि मेरे हर एक ऐसे नए video आपको मिलते रहेंगे। मिलते हैं दोस्तों अगले नए ऐसे video के साथ, तब तक के लिए वंदे मातरम।